दोस्तों सरकारी लाव चैनल पे आपका स्वागत करते हैं यदि आप PM किसान समा ने दी योजिना का 13 हुई किस्त जो आप वेट कर रहे हैं आपने 12 किस्त का पैसा उठा लिया है तो बहुत बड़ी अपडेट है अब आपके खाती में पैसे आना स्टार्ट हो जाएगा लेकिन कब से स्टार्ट होगा वीडियो को अंतक देखने के बाद ही आपको पता चलेगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि यदि आपने अभी तक 12 किस तक नहीं पैसा उठाया है फिर भी आपका अगला पैसा का इंतिजार है कि कब आएगा वो भी अपडेट इस वीडियो में बताए जागा लेकिन सबसे पहले आपके लिए बहुत बड़ी बुरी कबर है कि बहुत सारे किसान तक नहीं बन मैं आपको बता दूँ दो करोड किसान जो है छूड चुके हैं इस बार लाफ नहीं ले पाए जिसका रेजन्स था एक केवाईसी को लेकर बड़ी अपडेट जिसमें बहुत सारे यूजर्स का एक केवाईसी अपडेट नहीं हो पाया लेकिन इसके सासाद बहुत सारे किसानों का भूलेक यानि जो आपका खतवनी था उस्व प्रमारित नहीं था या बहुत सारे किसानों की पास जमिन ही नहीं था फरर जी अपना अल्लाइन करवा कर इस योजना का लाव ले रहे थे उनका भी reject कर दिया गया था मैं आपको बताऊंगा यदि आप इसमें सच्छा में और आपकी अच्छाई है तो आपको पता है कि साल भर में आपको 6,000 रुपय दिया जाता है यानि आपको 4 महीने पे 2,000 रुपया आपके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है जो मैं आपको अपडेट बता रहा हूं जिसके पास जमीन भी नहीं था उसके नामसे और उसके नाम से पी-m किसान का पैसा भी आ रहा था। उसका निर्स्ट कर दिया गया आगे की बात करता हूँ कि मैं उन्होंने अपडेट किया कि कितने जमीन है जमीन अच्छा होना चाहिए और लंग टाइम से उनका रेजिस्टेशन होना चाहिए जो सत्यापित करकर उनके माध्यम से भी बहुत सारे जो भी अत्वलाबदायक थे उनका भी निरस्त कर दिया गय तो जब 17 अक्टूबर को आई थी तो 17 अक्टूबर तो इस वाली किस्ट की बात करूँ तो बताय जरा एक अनुमान के तहर रुपे कि होली के पहले होली के पहले आपको ए लाफ मिल जाएगा 13 वी किस्ट का 2000 रुपे का लाफ पैसा अभी तक कोई भी बढ़ा नहीं है आप को करेक्ट जनकारी मिलता रहेगा इसलिए सब्सक्राइब करकर आल नाटिफिकिसंस में क्लिक करकर रख लेजिएगा मिलते नेक्स्ट वीडियो के साथ आची जनकारी लेकर तब तक के लिए बाइप्रेंट्स